आप आ गए तो हम भी आ गए तो चलिए शुरू करते हैं आज कि इस वीडियो में क्लास 11 के गणित प्रशनावली 2.1 को दोस्त सबसे पहले एक बात ध्यान दिजिए कि आप लोगा जो किताब है यह आप चेंज हो गया है अभी नया बुक के कॉर्डिंग हम पढ़ाने जा रहे हैं लेकित एक बात ध्यान दिजिएगा कि जो चेप्टर 2 है न यह आपका बिल्कुल चेंज नहीं है जो पहले वाले बुक में पढ़ना था वहीं सेम नय वाले बुक में पढ़ना है 2.1, 2.2, 2.3 और 2 बीबीद यह आपको पहले भी पढ़ना था और आज भी जो नया बुक आया है इसमें भी पढ़ना है बहुत सारे बच्चे को पता नहीं है कि बुक बदला हुआ है तो आपको बता दे कि जो चेप्टर आपका 1 है उसमें से 1.6 जो है हटा दिये गए है नए बुक में बीबीद में आपको पाले 14-17 कोचे ने पढ़ना था अब आपको 10 ही पढ़ना है चेप्टर 1 से तो कुछ कम हुआ है लेकिन चेप्टर 2 से बिलकुल कुछ कम नहीं हुआ है तो आप लोग बिलकुल आप जो पुराना भी वीडियो होगा आप देख सकते हो या नए बुक आप लोग ले लिये है या नए किताब ले लिए है या पुराने किताब लिए है तो आपको चप्टर 2 में कोई देखने को अलग नहीं मिलेगा जियों का तिमी पढ़ना है पहले जो पढ़ना था आज भी वहीं पढ़ना है चप्टर 3, 4 में बहुत सारा कटवती हुआ है लेकिन चप्टर 2 में बिल्कुल नहीं तो चलिए आज हम लोग चप्टर 2 सुरू करेंगे जिसमें परसनाली दो दसमलो एक को पढ़ेंगे यह आपका चप्टर का नाम है संबंध यो फलन तो देखो हम संबंध और फलन शुरू करने जा रहे हैं तो संबंध यो फलन रेल्सवेंड फंसन इसमें सबसे मुश्ट इपॉर्टेंड यहां पूरा हमारा जो कारतिये ॉद्वा यह द होले को हम इसको पढ़न होगा तो छोटी-छोटी बात जो थी हम बता दीया आपको अब आपको ध्यान देना है तो सब सबसे पहले आजाईए हमें सिखते हैं कि हम स्टार्ट करने जा रहे हैं उसका नाम डाल लेते हैं हेडिंग कि संबंध थीवरी है दस मिनट का दस मिनट नहीं लएगा उसको पढ़ लेजिए उसके बाद प्रशनावली दो दसमालों एक बहुत इजी हो जाएगा ठीक है डिरे रिलेशन अन्ड फंट्टान ठीक है संबंध है कि संबंध कि सको काते हैं ठीक है नमबर एकह लाज कि संबंध किसे कने इस से हम समझेंगे संबंद तो आप लोग भी जानते होंगे कि एक जिसे भाई बहान में संबंद होता है मता पिता में संबंद होता है लेकिन वो संबंद आपको Class 11 में मतलब नहीं पढ़ना है आपको direct आपको Question के Codding पढ़ना है ठीक है? संबंद का मतलब होता है कि मालों की यह हम mathematical पढ़ेंगे यदि A और B कोई दो अरिक्त समुच्य अरिक्त काने के मतलब उसमें कुछ ना कुछ समुच्य है जिसमें A क्रॉस B का पूरा का पूरा एक संबंध हो तो उसे R को A से B में संबंध का जाता है यह बात बोलने से आपको समझ में नहीं आएगी ज कोई दो अरिक्त अरिक्त का मतलब होता है इसमें कुछ ना कुछ है ठीक है रिक्त मतलब खाली अरिक्त मतलब कुछ ना कुछ है आरिक्त समुच्य अरिक्त समुच्य हो जिसमें, जिसमें, एक क्रोस बी, सबसेट आर, आर मतलब रिलेशन, तो, आर को, आर को, ए से, बी में, संबंद कहा जाता है, संबंद कहा जाता है, ठीके, याद रहेगा न, देखो, यदि, ए और बी कोई दो अरिक्त समूझ है, तो, ए और बी का जो क्रोस होगा, वो पुरा का पुरा एक हमारा एक रिलेशन, यानि, आर में होना चाहिए, ये सब्सेट पड़े थे न, चेप्टर एक में, कि पुरा का पुरा ए और बी का है, इसमें होना चाहिए, तो, आर को, इसी आर को, ए से बी में क्या बोलते हैं, संबंद कहाते हैं, ठीके, ये के परिभासा हो गया है, एक दूसरा परिभासा और समझिये, येदि एक कोई, वो याद नहीं है, ते भी लिख सकते हो, येदि एक कोई, येदि एक कोई, और रिक्त समुचे हो, और रिक्त समुचे हो, जिसमें, जिसमें, एक क्रोस ए, बिलंग्स टू आर, तो, आर को, संबंद कहाते हैं, ठीक है, तो, परिभासा से कोई माइन नहीं रखता है, में चीज़ा, आपका क्वेशन आना चाहिए, बनाने आना चाहिए, ठीक है, तो, ये हुआ संबंद का परिभासा, अब में टॉपिक पर आते हैं, जो हम लोग का परशनावली है, वो 2.1 है, और 2.1 जो है, पूरा का पूरा इस टॉपिक पर अधारित है, करतिये गुणन पर, ठीक है, तो, करतिये गुणन से भी पहले, एक टॉपिक का नाम है, क्रमित जुग्में, ठीक है, इसका नाम है क्रामित जुग्म यह सब बाते पढ़ लो नहीं तो बाद में पच्टाना पढ़ेगा जब क्वेशन में बताएंगे तो आप लोग नहीं पढ़ रहेंगे तो कहेंगे सब कहां से आ रहा है क्रामित जुग्म को इंग्लीज में ordered pair बोलते है order pair तो करामित जुग्म का बेखिए परिभासा होता है कि एक करामित जुग्म जिसे x,y दुआरा मतलब दरसाया जाता है या दिखाया जाता है दो व्य होता है जो x बिलॉंग करता है a में और y बिलॉंग करता है b में तो जो समुझ a और b है वो कभी भी कभी क्या होता है कि बराबर भी हो सकते हैं ठीके और करमित जुगम को X को हम लोग बोलते हैं प्रतम घटक और B को दिवतिय घटक भी बोल सकते हैं इस बात को लिख देते हैं तो आप लोग आच्छा समझ माएगा करमित जुगम का मतलब होता है क्रमित जूग मतलब दो जूग में एक क्रमित जूग में जिसे एकस वाई दुवारा दरसाया जाता है दुवारा दरसाया जाता है ठीक है? दो अबयाव दो अबयाव एकस बिलांग्स टू ए तथा वाई बिलांग्स टू बी समूच समूच ए तथा भी ए तथा भी बराबर भी हो सकते हैं कहने का मतलब है कि जो क्रमित जूग में होता है यह एकस और वाई दो जूग में रहते हैं ठीक है? इससे दरसाया जाता है एकस वाई से जो दो जूग में है एकस जो है एक के लिए बिलोंग करता है वाई जो है बी में बिलोंग करेगा ठीक है? और समूच ए और बी कभी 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 क्या होंगे ए और बी क्या होंगे कभी कभी बराबर भी हो सकते हैं ठीक है? और इसमें X को प्रत्थम घटक और Y को दिवत्य घटक भी कहते हैं इसा याद रखिएगा ठीके या लिग देता है याद रखने के लिए X तथा Y को क्रमसा प्रत्थम घटक तथा इसको अमलोग दिवत्य घटक कहते हैं करमसा का मतलब समझते हैं न यह सब समझेए करमसा का मतलब होता है X को प्रत्थम वाई को दिवत्य घटक तो यह होता है क्रमित जुग में अब हम लोग पढ़ेंगे दो समुच्यों का कारतिये गुडर यह सबसे मोर्फ इपॉर्टेंट टॉपिक है और पूर्य प्रशनावल इसी पर अधारित है ठीक है इसको ध्यान से पढ़ लिजिए नहीं तो बाद में बहुत पज़ता होगे यह टूएल में भी बहुत इपॉर्टेंट है दो कि समुच्य का का कारतिये गुडरन कारतिये गुडरन जिसको हमलें इंगली से बोलते हैं कार्टेजियन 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 प्रोड़क्ट आप टू सेट्स कार्टेजियन प्रोड़क्ट आप टू सेट्स ठीक है आईए इसको हम लोग सिखते हैं कि दो समुच्यों का कारतिये गुडरन का परिभाशा होता है यईदी समुच्य A में कुल अभयय मानलों की A मभवे हैं तथा समुच्य B में A नभवे हैं तो इनको A x B को कुल अभयय के संख्या को ही A m Beauty A नो कता है बात समझ में नहीं आ रहे हैं यदी समुच्य ध्यान से दिखियेगा यदि समूच जब तक एक्जामपल नहीं बताएंगे तब तक आपको समाज बनेएगा इसलिए ध्याम से देना होगा यदि समूच ए में कूल एम अवगाए हो तथा समूच बी में समूच बी में कूल एम अवगाए हो तो एक्रोस बी के कूल अवगाए हो की संख्या कूल अवगाए की संख्या एम इन टू एन होगी कूल अवगाए की संख्या कितने होगी एम इन टू एन होगी ठीक है एक्जामपल के तोर पर समझे तब आपको समझने बाते आएगी मालनो कि ए बराबर कोई अवगाए है ए बी सी और बी बराबर अवगाए है एक दो तो आपसे पूछा जाएगा कि ए क्रोस बी बताए क्या होगा ठीक है, कैसे बताइएगा सबसे पुर्दे लिखेंगे A cross B बराबर A का मान को लिखेंगे A, B, C cross B का 1, 2 अब यहां से देखो A cross B बराबर यहां पर क्या करेंगे A को लेंगे, इससे गुना कराएंगे तो गुना कैसे लिखते हैं A, 1 यह नहीं कि A गुना A, एक गुना, एक नहीं लिखना है इसको गुना, कार्टिजियन गुना का मतलब होता है A को लेंगे और A को, कुमा बीच में लाकर लिख देंगे, उसके बाद फिर A को 2 से करेंगे A को 2 के साथ कर देंगे फिर B को 1 से करेंगे B, 1 फिर B को 2 से कर देंगे यह होता है कार्टिजियन गुना C को 1 से कर देंगे फिर C को 2 से कर देंगे A होता है कार्टिजियन गुना जदि आपसे कोई बोल दे कि E, C को, कि B गुना A निकालिए अब क्या करेंगे B का मान को पहले लिखेंगे एक, δो, और एक का मान A, B, C है अब कैसे करेंगे लबता आप कुछ समझ में कुछ-कुछ آहीं گया होगा बोलिए सबसे पहले A को लेंगे A से करेंगे 1,A हो जाएगा फिर A को B से करेंगे 1,B होगा फिर A को C से करेंगे 1,C हो जाएगा उसके बाद फिर 2 को A से करेंगे फिर 2 को B से करेंगे फिर 2 को C से करेंगे ठीके यह हो गया आपका एंसर तो कार्टिजियन गुणा आप लोगो कार्टिजियन प्रड़क्ट बहुत अच्छे से आना चाहिए अब बहुत सरा क्वेशन मिलेगा प्रशनावली 2.1 में तो आएए वहाँ चलते हैं प्रशनावली 2.1 का पहला प्रशन है कि यदि X by 3 plus 1, Y minus 2 by 3 बराबर 5 by 3, 1 by 3 तो X और Y का मान गयाद करना है बहुत इजी है इसको ध्यान सिदे करिएगा क्या बोला है ये दोनों जो है एक दूसरे के बराबर है यानि X plus 3 by 1 बराबर हो जाएगा 5 by 3 के Y minus 2 by 3 बराबर हो जाएगा 1 by 3 के ठीक है आईए तो सबसे पहले करते हैं X by 3 plus 1 बराबर ये हो जाएगा 5 by 3 के और ये हो जाएगा Y minus 2 by 3 बराबर हो जाएगा 1 by 3 के ठीक है यहाँ से क्या करेंगे यहाँ पर कुछ नहीं तो आप एक लिख सकते हो इसको हल करने के लिए ठीक है क्योंकि X से कोई फर्क नहीं पड़ता यहाँ देखो 3 और 1 का LCM क्या होगा 3 हो जाएगा इसको भाग देंगे एक बार में X से और X ले करेंगे यह हो जाएगा X प्लस इसको भाग देंगे तीन बार में तीन से और X से करेंगे 3 बराबर 5 बटे 3 बिच्च में बराबर का साइन है तो इंप्लाइड का साइन देंगे अब देखो अब इसको क्या करें क्रोस मल्टिपिकेशन कर देंगे तिरचा तिरची गुना तीन चलिएगा इसमें गुना ये तीन चलिएगा इसमें गुना तो तीन इंटू एक्स प्लस थ्री बराबर पंच्ती याई 15 यहाँ से हो जाएगा तीन सो और एक्स लेकरेंगे तीन एक्स तीन को तीन से करेंगे 9 और यह हो जाएगा 15 ठीके यहाँ से देखो यह तीन एक्स बराबर यह 15 प्लस धर जाएगा तो माइनस यहाँ से तीन एक्स बराबर 15 में से 9 जाएगा पंदरह में से 9 हो जाएगा, यह हो जाएगा 6 X में 3 गुना कर रहा है, बराबर में जाएगा तो भाग कर देगा X बराबर 6 बटा 3 यानि यह 2 हो जाएगा यहां से आपका X का जो मान आया, यह 2 आगे अब यहाँ Y का इमान निकाल लेंगे, क्या करेंगे सबसे पहले यहां पर कुछ नहीं तो एक लिख सकते हैं, ठीक है एक और 3 का LCM 3, इसको भाग देंगे 3 बार में 300 Y से करेंगे 3Y माइनस, इसको भाग देंगे 1 बार में 1 से और 2 से 2 यह हो जाएगा 1 बटे 3, इसको करेंगे Cross Multiplication 3 को इससे गुना करेंगे, यह हो जाएगा 3 इंटू 3Y माइनस 2 बराबर 3 को एक से करेंगे 3 यहां से देखो, 3 को 3 से करेंगे 9Y, 2 से करेंगे 6 बराबर 3 यहां से 9Y बराबर यह 3, और यह माइनस रहना इधर जाएगा तो पलस हो जाएगा यहां से देखो 9y बराबर 6,3,9 ठीक है? 6,3,9 यहां से y बराबर हो जाएगा 9 बटे 9 कट करके 1 आ गया यानि यहां से लिख देंगे y बराबर 1 लाश्ट में लिखेंगे अता x बराबर 2 और y बराबर 1 अपका एंसर ठीक है? कोई दिकत नहीं किसी को question number 1 सबको समझ मागया? अब चलो question number 2 देखो यह है अपका question number 2 यदि समुच्च A में तीन अभयाय हैं तथा समुच्च B में इतना है तो A x B में अभयायों की संख्या ग्याद किजिए क्या करना है? A और B की अभयायों की संख्या बताना है ठीक है? तो सबसे पहले देखिए A ने में कितना अभयाय दिया है? तीन और B में भी देखो एक दू तीन यानि B में भी तीन ही दिया है इसको लिख देए यह number of A बोलते हैं number of B इसको बोलते हैं एसे संख्या को number से denote करते हैं दूसरी दिया mathematical में इसको A ने बोलेंगे A की अभयायों की संख्या 3 और B की अभयायों की संख्या 3 हमसे पूछा है कि A क्रोस B बताइए A क्रोस B यानि e क्रोस B में संख्या पूछा है तो लिखेंगे number of A क्रोस B जिसका फर्मूला होता है, एक बार number of a गुना number of b फर्मूला, ठीक है? तरjadi देखो, यहां से number of a गुना b बराबर, क्या हो जाएगा? बराब़ का साइन है? Number of a के माल, 3, number of b के माल, 3. यानि यहां से number of a गुना b बराबर 3 का 9 आपका एंसर हो गया, ठीक है? तो question number 2 भी आपका complete होता है अब हम लोग question number 3 देखेंगे question number 3 है G बरावर इतना दिया है और H बरावर इतना है तो G गुना H और H गुना G ग्याद कीजिए ठीक है, बहुत तीजी है, ध्यान से दिखिए सबसे पहले आपको जो दिया है न लिख लो G का मान 7 और 8, H का मान 5, 4, 2, ठीक है यहाँ से हम सबसे पहले G गुना H निकालेंगे तो G है 7 और 8 क्रोस, H है 5, 4, 2, ठीक है इसका हमको क्रोस निकलना है, तो क्रोस आपको काटीजेन पुड़क्ट पहले ही पताएं सबसे पहले क्या करते हैं, सबसे पहले 7 को 5 के साथ करेंगे यह हो जाएगा 7, 5, उसके बाद 7 को 4 से करेंगे यह हो जाएगा 7, 4, फिर 7 को 2 से करेंगे यह 7, 2 हो जाएगा, उसके बाद 8 को 5 से करेंगे 8, 5, फिर 8 को 4 से करेंगे, 8, 4, फिर 8 को 2 से करेंगे आठ दो ठीक है तो जी गुणा एच हमारा इतना आगिया अब एच गुणा जी निकलना है एच गुणा जी एच एच है पांच चार दो और जी है साथ आठ ठीक है एच गुणा जी निकलना है यह देखो पांच को साथ से करेंगे पांच साथ पर पांच को आठ से करेंगे पांच आठ पिर चार को साथ से करेंगे पिर चार को आठ से करेंगे पिर दो को साथ से करेंगे पिर दो को आठ से करेंगे ए हो गया आपका एंच गुना जी जो आपसे बोला गया था क्वेशन हो गया तो जीन को कार्तिये गुळन अच्छे से समझ में आ गया फिर किसी को दिकत हो ही नहीं सकता ठीक है अगला क्वेशन नंबर चार देखते हैं अब देखो क्वेशन फोर आपका बताईए कि पहला प्रशन है कि इसमें पी बरावर एम कोमा एन है और क्यू बरावर एन कोमा एम है तो पी क्रोस क्यू आपको निकालना है नहीं पी क्रोस क्यू निकाल करके दिया गया है तो देखो तो हम एक बार चेक करते हैं कि एम को एन से करेंगे तो एम एक बार एन को एम के साथ क करेंगे तो किया ही नहीं है तो फिर हम क्या करेंगे यह बोलेंगे की असद्य है क्या है इसफ़ करना है जाद या शात्य हो गया तो इसफ़र है करना है तो देखो P cross Q निकालते है तो P कमान है M, N क्रोस Q का माहन है N, M तो P क्रोस Q हो जाएगा M को N से करेंगे M, N फिर M को M से करेंगे M, M फिर N को N के साथ करेंगे N, N, फिर N को M के साथ करेंगे N, N, ए हो गए आपका final answer, ठीक है अगला देखिए यदि A और B अरिक्त समुझे है तो, देखो, अरिक्त मतलब इसमें कुछ न कुछ है तो A क्रोस B करामित जुग में X, Y का एक अरिक्त समुझे है तो इस परकार X belongs to A और Y belongs to B होगा, बिल्कुल नहीं यह असत्त है, ठीक है क्यों, क्योंकि जो X है, और A में बिलोंग करी नहीं सकता और Y भी B में बिलोंग नहीं कर सकता क्योंकि A और B करामित जुग में है किसका? X, Y का इस लिए ठीक है? तीसरा है, यदि A बराबर एक दो और B बराबर तीन चार तो A क्रोस B B intersection 5 equal to 5 बिल्कुल सही है क्योंकि A को क्रोस है B intersection 5 तो B intersection 5 जोनों में कुछ नहीं में लगा भाई 5 से और A से गुना कर रहेंगे तो 5 ही ही होगा check करो A क्रोस B intersection 5 गोला है एक का A और B intersection 5 क्या मिलेगा A और 5 से करो तो क्या मिलेगा 5 तो आपका सत्य है लिखेंगे सत्य है ठीक है इसको करने जिरूत नहीं है बस आपको दिखाने करें लिखेंगे बस आपको सत्या सत्य लिखना था ठीक है यह था question number 4 आप लोगा complete हो गया ठीक है कोई दिखत नहीं question number 4 में अब question 5 देखिए यदि a बराबर minus 1 और 1 तो a cross a cross a ग्याद किजिए ठीक है यह भी बहुत इजी है इसको करना सिखिएगा क्योंकि इसी तरह के आपके exam में भी question आते हैं ठीक है तो पहले देखो इसको तीन बार गुना करना है तो पहले हम दो वाला निकालेंगे यानि पहले पहले e cross a निकालते है ठीक है एक कमान क्या है minus 1,1 cross a कमान है minus 1,1 इसे निकालते हैं पहले तो क्या होगा देखो तो सबको करती बहुन आ गया है न तो देखो सबसे पहले करेंगे minus 1 को minus 1 के साथ तो यह होगया minus 1, minus 1 उसके बाद minus 1 को 1 के साथ, उसके बाद 1 को minus 1 के साथ, फिर 1 को 1 के साथ, ठीक है? A cross A निकल गया, हमें क्या निकलना है? तीन बात देखो हम क्या करते हैं बात को समझेगा थोड़ा बहुत आपको अभी समझ नहीं आगा लेकिन अंत करते करते आप लोग को बाते समझ में आ जाएगी हम इस टोटल को A माल लेते हैं इसको हम B माल लेते हैं और इसको C और इसको D ठीक है तो यहां से A करोस A का जो मान आया हम इसको A माने तो A हो गया इसको B इसको C इसको D मान ले ठीक है हमें निकलना है A करोस A करोस A ठीक है यहां से क्या करेंगे A का मान जो है माइनस एक कोमा एक है और A क्रोस A कमान क्या लाए हो A B C D ठीक है अब क्या करेंगे यहां से निकालेंगे देखो मैनस एक को A से के साथ करेंगे मैनस एक को B के साथ मैनस एक को C के के साथ मैनस एक को D के साथ ठीक है एक को A के साथ एक को B के साथ एक को C के साथ एक को D के साथ हमने कर लिया अब देखो A B C D का मान देने पर मान देने पर एक क्रोस एक क्रोस ए बराबर माइनस एक का मान क्या है माइनस एक कोमा एक माइनस एक बी का मान देखो क्या है B का minus 1,1 उसी तरब minus 1 C का मान है 1, minus 1 उसी तरब D का D का मान है 1,1 उसके बाद 1 A का मान है minus 1, minus 1 उसके बाद 1 B का मान है minus 1,1 उसके बाद 1 C का मान है 1, minus 1 उसके बाद डी का महने एक कोमा एक कोमा एक यह आपका फाइनल एंसर तो देखो जब भी तीन गोला मल्टपल आये ना तो सबसे पहले आप एगुना ए निकाल लो और उसे एभी सीडि के फॉर्मे कर लो अब क्या हो गया कि इसको तीनों गुना करने में इजी हो गया देखो तीनों को आगला देखो, छे नमबर, यदि A गुना B बराबर A, X और A, Y, B, X, B, Y, तो A तथ B का मान ग्याद कीजिए, देखिए, यहां से A का जो मान आएगा, A कौन सा होता है, पहला पार्ट होता है, पहला पहला, सबका पहला, A, A, B, B, यहां से जदी हम A, A, B, B है, आपको पाता है कि कोई भी रोस्टर फ़र में दो बार एक चीज़ को नहीं लिख सकते हैं, तो A में से एक लिखेंगे, दो B में से एक लिखेंगे, एक चुछ अला गया, अब B का मान, दूसरा होता है, बी उला, X, Y, X, Y, तो कभी भी दो नहीं होगा है, एंसर, ठीक है, अब चलते हैं, क्वेस्चेन नमबर साथ, अब का क्वेस्चेन नमबर साथ है, माल लिजिए कि A बराबर इतना है, और B बराबर इतना, और C बराबर इतना, और D बराबर इतना, तो सत्यापित किजिए कि इतना बराबर इतना, और A गुना C, B कु B intersection C बरावर A गुना B intersection A गुना C यह आपको दिया गया है यह LHS है और यह RHS है तो हम इसे कर लेते हैं कि refere 되면 LHS और यह RHS हम चलेंगे LHS से LHS से LHS क्या है A x B intersection C यहां से देखो A A कमान लिखो A कमान है 1,2 उसके बाद देखो B B कमान है 1,2,3,4 ठीक है intersection C कमान है 5,6 यहां से क्या आ जाएगा देखो तो 1,2 यहां देखो दोनों में क्या intersection है, कुछ मिल रहा है नहीं मिल रहा है, तो 5 तो मिलेगा अब देखो 5 से और इतना से करेंगे तो यह हमारा 5 आ जाएगा ठीक है तो LHS को हल करके हमने 5 लाया अब RHS को हल करेंगे अब चलेंगे RHS से RHS, RHS क्या है A क्रोस B intersection A क्रोस C तो यहां से A का मान है 1,2 क्रोस B का मान है 1,2,3,4 और एक प्रेकेश लगातेंगे intersection A का मान है 1,2 क्रोस C का मान है 5,6 ठीक है तो यहां से देखो सबसे पहले इसका क्रोस निकालेंगे 1 को 1 से खाथ करेंगे 1,1 फिर 1 को 2 के साथ करेंगे 1,2 फिर 1 को 3 से करेंगे 1,3 फिर 1 को 4 से कर देंगे 1,4 ठीक है फिर 2 को 1 से साथ कर देंगे 2,1 फिर 2 को 2 के साथ कर देंगे 2,2 इंट्र सेक्षण तो इंट्र सेक्षण लगा देंगे फिर कर संद्र से एक कोछ 10-anno कि हमाओ ठीक है अब देखर नों में क्या मिद रहा प्रूप अपका एंसर ठीक है समझ मैं है सबको किसी कोई दिकत नहीं है तो क्वेश्चन नमबर शाथ LHS equal to RHS proof हो गया ठीक है अगला इसका दूसरा देखे एक क्रॉस C और B क्रॉस D एक उप समुच्च है मतलब A क्रॉस C जो है B क्रॉस D का एक उप समुच्च है उप सम जानते है न उसका पूरा का पूरा उसमें अबवाय होना चाहिए ठीक है तो हम चलते हैं दूसरा इसको टिक एक कमान है 1,2 और सी कउच जो मान है वह है 5,6 तो यहां से इसका मान आ जाएगा एक को बांच करेंगे 1,5 एक को छे से करेंगे 1,6 दो को बाउच से करेंगे 2,5 दो को छे से करेंगे 2,6 ठीक है उसके बाद अब निकालेंगे हम अब B क्रॉस D B क्रोस D तो B क्या मान है 1, 2, 3, 4 और D क्या मान है 5, 6, 7, 8 ठीक है तो इसको करेंगे तो क्या आएगा 1 को 5 से करेंगे 1,5 1 को 6 से करेंगे 1,6 1 को 7 से करेंगे 1,7 1 को 8 से करेंगे 1,8 फिर 2 को 5 से करेंगे 2,5 फिर 2 को 6 से करेंगे फिर 2 को 7 से करेंगे फिर 2 को 8 से करेंगे उसके बाद फिर 3 को 5 से फिर 3 को 6 से फिर 3 को 7 से फिर 3 को 8 से फिर 4 को 5 से फिर 4 को 6 से फिर 4 को 7 से फिर चारको आठ से एह हमने कर लिया अब देखो तो जो A क्रोस C लाए हो एक पूरा का पूरा से मिल रहा है क्या है एक पांच है, एक aucे एक छे भी है दो पांच, दो पांच भी है दो छे दो छे आ Aww यो पूरा का पूरा इसमें मिल रहा है 7 इसी के साथ complete होता है अब हम 8 देखेंगे 8 प्रस्ण है बहुत सारे बच्चे क्या होते हैं इस तरह का प्रस्ण में confusion में पढ़ जाते हैं लेकिन आप मेरा ट्रिक याद रखिएगा कभी नहीं भूलेंगे ठीक है सबसे पहले आपको A दिया है एक कोमा दो और B दिया है तीन कोमा चार ठीक है याँ से आप निकालिए पहले एक करोस B ठीक है एक करोस B निकालेंगे तो क्या होगा एक क्रोस B जो होगा एक को तीन से करेंगे एक कोमा तीन फिर एक को चार से करेंगे एक कोमा चार फिर दो को तीन से करेंगे दो कोमा तीन फिर दो को चार से करेंगे दो कोमा चार ठीक है तो आप से क्या बोलाए कि A क्रोस B में कितने उप समुच्चों होंगे तो कितने होग उपसमुच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च से लेन डी हो जाएगां ठीक है इसको और इजी करते हैं फीर कितने अब हम में क्छार एक लोर्स बीक कितने उप समच एह वर dapat is समुच निकलना ना तो उप गय आ रखियेगा इसको एसको भी इसको चार hesit सखने को संख्या निकालेंगे उप्स-था मुच्यों की संख्या कि उप्स-वॉच्यों की संख्या2 के पउर एन, लिग भर बासित्थ पाइब फिर्मला फर्मुला होता है जो कि आपको 1 कि उप्सधी चप्रैंप पढ़ाए थे कैसे लिखेंगे आपको सुरू में बताये थे लिखने का तरीका होता है सबसे पहले सभी अपयोव में एक उपसमुचे में फाई तो सभी में होता है फाई सब में होता है ठीक है उसके बाद सब को हम क्या करेंगे सिंगल सिंगल लिखेंगे तो फाई हो गया उसके बाद एक को मिला कर लिखेंगे, A B हो जाएगा, उसके बाद B C हो जाएगा, उसके बाद C D हो जाएगा, A B हो गया, B C हो गया, C D हो गया, अब A को D के साथ लिखेंगे, A को D के साथ, फिर A को C के साथ हो गया क्या, A को C के साथ लिखेंगे, एक बार, A को C के साथ, और एक बार B तो D हो हुआ कि भी को डी के अई कि न發現 2 को सब को मतलब सिंगल सिंगल लिख दिए पिर उसको दो को भी एक बार एक बार एक बार सध क cz एक बार ईट के सांथ एक बार वीगेस यह अब क्या लिखेंगे CDA CDA ABC हो गया BCD हो गया CDA एक बार ABD लिखेंगे ABCD लिखेंगे और एक बार चारों को मिला कर लिखेंगे ABCD तो तल कितना उनची है 16 देखो तो एक दू तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दा से गारा बारा तेरा चोगा पंदरा शोला लिखेंगे न इस तरह से इसे लिखा जाता है अभी कंप्लेट नहीं हुआ अभी हम इस कमान दे देंगे तो हो जाएगा आप बच्चा भी देदेगा एक सब जगा ABCD कमांद दे दो तो यह होगा फाई एक कमानया एक तीन उपर देखते रहो ठीक है एक तीन 2014 और दू-3 दो-4 ठीक है उसके बाद एक को मिला कर लिखेना है तो एक तीन एक तीन एक चार एक हो गय उसके बाद B C B का मान एक चार और दो तीन ठीक है उसके बाद A B हो गया, B C हो गया, C D लिखेंगे C का मान है दो तीन और D का मान है दो चार C D हो गया, C D हो गया, अब A D लिखेंगे AD यानी एक तीन और D का दो जार, ठीक है, AD bी हो गया अब AC लिखेंगे A है एक तीन और C है दो तीन, ठीक है, अब B D लिखेंगे तो B D कितना हो जाएगा, B है आपका एक चार ओर D है दो जार, ठीक है B, D भी हो गया A, B, C अब मिला कर लिखेंगे A, B, C एक तीन एक चार दो तीन ठीक है उसके बाद B, C, D लिखेंगे तो हो जाएगा एक चार दो तीन दो चार ठीक है उसके बाद A, B, C हो गया B, C, D हो गया C, D, A लिखेंगे C, D, A उसके बाद A, B, D लिखेंगे A का मान है 1, 3 1, 4 और D है 2, 4 ठीक है और उसके बाद सब मिला कर लिखेंगे 1, 3, 1, 4 2, 3 2, 4 यह टोटल अब कर हो गया 16 था 16 अब लिखेंगे इस तरह से लिखोगे तो कभी भूलोगे नहीं अब ध्यान से करना होगा माइंड को बिल्कुल रिलेक्स रह करके नहीं कि कोई सोच रहोगा बना रहे हो तो गलत कर दोगे ठीक है अब चलते हैं 9 क्यूशन में 9 क्यूशन है कि मान लेजिए कि A और B 2 समुच्च है A ने बराबर 3 और A ने बराबर 2 यदि कितना इने में 3 दिया है और N B में 2 दिया है हम में क्या करना है जिसमें अब गय बना है ये दिया है जिसमें जिसमें A क्रॉस B के सदस A क्रॉस B के सदस क्या है X,1 Y,2 और z,1 है थीके, तो सबसे पहले, n, a x b निकालेंगे, तो क्या हो जाएगा?, na into nb हो जाएगा, ठीके, इने कमान दिया, nb कमान दिया है, यहाँ से, na x b, na कमान है 3 और nb कमान है 2, यहाँ से आ जाएगा 6, यहाँ से हमारा, देखो, A में जो निकालेंगे यहां से A में A का पहला पाठ होता है A में हो जाएगा X, Y, Z और B में क्या हो जाएगा B में हो जाएगा 1, 2, 1 यानि 1, 2, 1 इसको हम लिख सकते हैं 1, 2 यहांगे एक बार दो लिख सकते हैं ठीक है तो जब हम इसको करेंगे यानि X, Y, Z गुना 1, 2 करेंगे यह हो जाएगा X को 1 से करेंगे X, 1 फिर X को 2 से करेंगे X, 2 फिर Y को 1 से करेंगे Y, 1 फिर Y को 2 से करेंगे Y, 2 फिर Z को 1 से करेंगे Z, 1 फिर Z, 2 हो गया ठीक है यहां पर देखो तो हमारा यहां से पहले क्या था? पहले हमारा X1, Y2, Z1 था X1, Y1 और Z2 इसमें से तीन सेस क्या क्या बन रहा है? X2 ये वाला और कौन सा? ये वाला ये तीन सेस बच रहे हैं तो लिखेंगे सेस तीन सदा से बच जा रहे हैं इसे अलग लिख देंगे क्योंकि यह तो पहले से था ही तो यह हो जाएगा x, 2, y, 2 और z, 2 अपका answer ठीक है अब इसका 10 देख़े 10 अपका प्रश्चन है कि कार्तिय गुड़न a x a में 9 अवया है जिन में –1,0 तथा 0,1 भी है तो समुझे a ग्याद कीजिए तता a x a के 6 अवया भी ग्याद कीजिए तो इसमें देखो a x a में 9 अवया है 9 अवया है कितने अवया है 9 ठीक है इसका कहाने का मतलब है कि number of a x a में 9 ठीक है जिन में दो सदस्द से है e वाला और e वाला जिसमे जिसमे दो सदस्द जिसमें दो सदस्द माइनस 1,0 यह 0,1 है तो यहां से हम निकाल लेंगे क्या हैगा माइनस 1,0 और 1 तो यहां से हम a क्रोस a निकालेंगे क्या हो जाएगा माइनस 1,0,1 इन दोनों से मिलाकर लिख दिए और यहां से माइनस 1,0,1 इसको गुना करेंगे तो कितना होगा a क्रोस a बराबर इससे गुना करेंगे माइनस 1,1 हो जाएगा फिर माइनस 1,0 फिर माइनस 1,1 अब यह देखो 0,-1 0,0 0,1 1,-1 1,0 1,1 यह हमारा a क्रोस a आ गया ठीके तो इसमें पहले से कौन कौन सदस से है यह वाला दू है 9 में से 7 गड़ा देंगे कितना बचेगा 7 तो सेस तब पूछा है सेस 7 सदस है वो कौन कौन है तो देखो कौन कौन छोड़ देंगे माइनस 1,0 0,1 तो छुटने वाला माइनस 1,-1 माइनस 1,1 0,-1 0,0 1,-1 1,0 और 1,1 यह आपका 7 सदस ठीके इसी के साथ हम लोग का प्रशनावली जो था 2 दसमलो 1 कंप्लीट होता है अगले वीडियो में 2 दसमलो 2 को देखेंगे और जिनको क्लास 11 की पूरी मैथ पढ़ना है 100% मैथ पढ़ना है लाइब क्लास करना है तो ओ लोग मेंबर्सिप में जोएन हो सकते हैं 8383-896119 पर कॉल आप मेसेज करके सरसे बात कर सकते हैं जिसमें में मेंबर्सिप में जोएन होने के बात आपको एप पर लाइब क्लास चलेगा नोट से मिलेगा कोई डाउड क्लास लेगा डाउड क्लास भी चलेगा ऐसे हमारा फिरी में यूट्यूपर पूरा वीडियो अपलोड होती रहेगा जिनको अलग से चाहिए और लाइब पढ़ना चाहते हैं तो इस नमबर पर कॉल करके सरसे बात कर सकते हैं चलेए मिलते हैं नेक्स वीडियो थेंक्यू सो मच